तो फ्रेंड्स स्वागत है आप सबका हमारी इस यूटूब चैनल में आज के इस वीडियो में हम सिखने वाले है कि आप ऐसे अपने एक सिंपल से पोटो पे कोट लगाना चाहते तो आप अपने गर बैठे ही मॉबाइल फोन से कैसे लगा सकते है तो इसके लिए आपको तो पहले जाना होगा गूगल में और वहाँ पे आपको सर्च कर देना है कोट पी एंजी इसके बाद आपको यहाँ पे इमेज पे क्लिक करना है और आपको जिस भी कोट को आपके इमेज पे लगाना हो उसको आपको डाउनलोड कर लेना है फिर आपने जिस भी कोट वाले फोटो को डाउनलोड किया है उसका आपको बेग्राउंड रिमूग करना होगा आपको बेग्राउंड रिमूग करने के लिए मैंने पहले से ही एक वीडियो बनाया है जिसका लिंक आपको description में मिल जाएगा तो इस वीडियो को देखके आपको background प्रिमू कर लेना है इसके बाद आपको एक application इंस्टॉल करना होगा जिसका नाम है Pixel Lab जिसका लिंक में आपको description में भी दिया हूँ फिर आपको पहले बार open करेंगे तो कुछ ऐसा interface देखने को मिलेगा तो यहाँ पे आपको इस text को यहाँ पे delete का option दिया है उस पे click करके आपको ok पे click कर लेना है फिर इसके बाद आपको यहाँ पे plus वाले icon पे click करना है और from gallery पे click करना है फिर इसके बाद आपको जिस भी photo को आपका coat लगाना है इसको यहाँ से आपको select कर लेना है तो भी इसको यहाँ से select कर लेता हूँ फिर आपको यहाँ पे right पे click कर लेना है इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे option दिख रहा है इसके आपको click करना है और यहाँ पे आपको scroll करना है स्कॉल करने के बाद आपको यहाँ पे option दिखेगा relative size उस पे आप click करेंगे फिर आपको इसको 100% कर देना है इसके बाद आपको यहाँ पे simply right पे click कर लेना है फिर आपको फिर से plus वाले icon पे click करना है और from gallery में जाना है इसके बाद आपने this bit photo का code का background remove किया है इसको आपको यहाँ पे select कर लेना है फिर आपको यहाँ से कुछ ऐसे access करना है और यहाँ पे right पे click कर लेना है फिर इसको यहाँ से आपको ठींचना है और बड़ा कर लेना है फिर आपको यहाँ से इसको ऐसे access कर लेना है आपको यहाँ इसको थोड़ा बढ़ा करना होगा फिर आपको यहां से कुछ ऐसे एक्जस कर लेना है तो फिर आपका यह फोटो पे कोट लग जाएगा तो ऐसे आप अपने कोई भी फोटो पे कोट लगा सकते हैं फिर आपको इसको डाउनलोड करने के लिए आपको यहां पे अप्शन दिय इस पर आपको क्लिक करना है और save image में जाना है फिर आपको format में यहाँ पर आपको png कर देना है फिर आपको यहाँ पर dimension में अल्ट्रा कल देला है फिर आपको save to gallery पर क्लिक कर लेना है तो फिर आपका यह photo आपकी gallery में save हो जाएगा आपको अपनी gallery में जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपका यह photo यहाँ पर gallery में download हो गया है तो ऐसे आप अपने कोई भी photo पर quote लगा सकते हैं तो दोस्तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो को like और share कर दिजिए और हमारी चैनल को subscribe कर लिजिए